लास्टाइम आपका एक्जाम का डेट अनाउंस हुआ था विच इस वन जुलाई तू 15 जुलाई उसके नीचे बहुत सारे निगेटर कॉमेंट्स में सक्चा था जो निगेटर कॉमेंट्स था वह था कि जो बच्चे अपने एक्जाम चेंटर पे नहीं है राइक के बाद या स्टार्टिंग होते ही वह अपने होम टाउन आ गया है इसे कोटा के बच्चे घार आ चुके है डैली के जो प्रवासी थे वो कहीं ने अपने होम टाउन जा चुके तो अब वहां पहुचना रिस्की भी है और पॉसिबल भी नहीं है और एक जून पर ही जून जुलाई तक तो नहीं पहुच पाएंगे किसी भी हाल में तो वह एक जो नेगेटिव कॉमेंट से उनका बहुत पॉसिटिव रिप्लाई आया है रिप्लाई क्या है कि कल 23 मैं 27 में को एक प्रेस रिलीज में और एक वीडियो कॉल के थ्रू आपको यह बताया गया है क कि जो बच्चे अपने होम्टाउन में हैं वह वहीं एक्जाम दे सकते हैं जो अपने दुटिक में होई एक्जाम दे सकते हैं उनको अपने जहां को पहले रहते थी जहाने का बिलकुल भी नीड नहीं है अब किये रियाए है कि अगर एंग्स, दे पाएंग है तो हम के ड करने होगा हुग और एंग्सका के बढ़ए तो deprived two five five all आपको अपने स्कूल को बदाना है कि आप वहाँ पे नहीं है, आप अपने होमटाउन आ चुके हैं, जून के फर्स्ट वीक में, जून के फर्स्ट वीक में वो प्रोसेस स्टार्ट किया जाएगा, मेबी आपसे फॉर्म फिल करवाया जाए, या किसी और थू के, किसी और वे आप इस टेंशन से फ्री हो जाएं, इसलिए आपको एक महीने पहले बदा दिया गया है, अब आप उसे पढ़ाई करना है, जहां आप आप एक्जाम दे पाएंगे, बस पढ़ाई करना है, और चितना effort लगा सकते हैं, लगाओ बच्चों सिब एक महीना बचा है, और जो ब अपावे पढ़ाई करना है, पढ़ते हो, मस रहो, खाओ पी ऊदावाई